नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की वीडियो जो है वो डिफेंस के जनरल नॉलेज से संबंधित है। तो इस वीडियो में मैं आपके लिए बताने वाला हूं कि जो army, air force, navy, CRPF, RPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exams की तैयारी करने वाले जो भी स्टूडेंट्स हैं वो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि ये वीडियो होने वाली है डिफेंस स्पेशल। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल जनरल नॉलेज के 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो जो है वो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exams को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको यह वीडियो एंड तक देना देखना चाहिए। और एग्जाम्स में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों इस वीडियो में केवल 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, क्वेश्चन नंबर 1 है, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? तो दोस्तों ऑप्शंस हैं आपके, ऑप्शन ए दूरी की, ऑप्शन बी ध्वनि की, ऑप्शन सी है आपकी विद्युत की, एंड दोस्तों ऑप्शन डी है हमारा इनमें से कोई नहीं है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है। ऑप्शन मैं आपको बता चुका हूँ। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए दूरी की। तो प्रकाश वर्ष जो है वो दूरी की इकाई है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए दूरी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सी गैस सोडा वाटर बनाने में उपयोग की जाती है? कौन सी गैस सोडा वाटर बनाने में उपयोग की जाती है? ऑप्शन है आपके sulphur dioxide, option B carbon dioxide, option C carbon monoxide and दोस्तों आपको ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 का दोस्तों जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड। तो सोडा वाटर बनाने में जो गैस प्रयोग की जाती है वो कौन सी गैस होती है दोस्तों? Carbon dioxide. तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर 3, सूर्य ग्रहण कब होता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम्स में बार बार रिपीट होता रहता है। सूर्य ग्रहण कब होता है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए वर्ष में एक बार होता है, ऑप्शन बी जब चंद्रमा अपनी पूरी अवस्था में हो, ऑप्शन सी जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में बीच से गुजरे, एंड ऑप्शन डी जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाए। तो सूर्य ग्रहण कब होता है? ऑप्शन मैं आपको बता चुका हूँ। तो दोस्तों सूर्य ग्रहण होता है जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच में होता है, मतलब जो सूर्य है और पृथ्वी है उसके बीचों बीच अगर चंद्रमा आ जाता है तो सूर्य ग्रहण होता है। क्वेश्चन नंबर 3 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच से गुजरे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ स्थित है? ऑप्शन है आपके फेफड़े में, ऑप्शन बी ऑप्शन बी है आपका गुर्दे में, ऑप्शन सी है धमनी में एंड दोस्तों आपका ऑप्शन डी है सिरा में। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आपका करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी गुर्दे में। रक्त का शुद्धिकरण जो है वो गुर्दे में स्थित होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान होता है। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान कितना होता है? ऑप्शन हैं thirty seven degree, option B twenty seven degree, option C thirty nine degree and option D thirty two degree. तो दोस्तों एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का जो तापमान होता है वो कितना होता है आपको बताना है। तो दोस्तों स्वस्थ मनुष्य के शरीर का तापमान होता है थर्टी सेवन डिग्री सेंटीग्रेड। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का correct answer option A thirty seven degree. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारे वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, और अगर चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहे। तो दोस्तों हमारे चैनल के द्वारा अभी इस वीडियो की जो पीडीएफ आप देख रहे इस वीडियो को जो देख रहे हैं इसमें जो भी क्वेश्चंस हैं इसकी पीडीएफ फाइल भी इस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। मतलब आप वीडियो देखते समय डिस्क्रिप्शन में जाइए और आपको वहाँ पर एक पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक मैं दे दूँगा, वहाँ से आप इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस हैं उनकी आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना एकदम से फ्री है, इसका कोई भी चार्ज नहीं लिया जा रहा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, एक विश्राम की अवस्था में किसी वस्तु में इनमें से क्या होगा? एक विश्राम की अवस्था में किसी वस्तु में इनमें से क्या होगा? ऑप्शंस हैं आपके, ऑप्शन ए चाल, ऑप्शन बी ऊर्जा, ऑप्शन सी गति मात्रा एंड ऑप्शन डी वेग। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी ऊर्जा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, सबसे कठोर पदार्थ है, मतलब सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है इनमें से? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए हीरा, ऑप्शन बी संगमरमर, संगमरमर दोस्तों पत्थर होता है, बता दूं आपके जानकारी के लिए, ऑप्शन सी कार्बन एंड दोस्तों ऑप्शन डी होता है आपका ग्रेफाइट। तो आपको बताना है कि सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है। तो दोस्तों सबसे जो कठोर पदार्थ होता है वो होता है हीरा। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए हीरा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट, सूर्य से उत्पन्न हो रही बृहत परमाणु की ऊर्जा का क्या कारण होता है? सूर्य से उत्पन्न हो रही बृहत परमाणु की ऊर्जा का क्या कारण है? ऑप्शन है आपके नाभिकीय विखंडन, ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन, ऑप्शन सी नाभिकीय अभिक्रियाएं एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन बी नाभिकीय संलयन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, सोडियम बाइकार्बोनेट का सामान्य नाम है। सोडियम बाइकार्बोनेट का सामान्य नाम क्या है? ऑप्शन है आपके कपड़े धोने का सोडा, ऑप्शन बी खाने का सोडा, ऑप्शन सी साधारण नमक या ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सोडियम बाइकार्बोनेट का सामान्य नाम होता है दोस्तों खाने का सोडा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी खाने का सोडा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, पृथ्वी पर जीवन किन पर निर्भर होता है? पृथ्वी पर जीवन किन पर निर्भर होता है? मतलब इनमें से किस चीज, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जिन पर पृथ्वी पर निर्भर जीवन निर्भर होता है? ऑप्शन है आपके कार्बनिक अणु, ऑप्शन बी आयरन वेस्ट अणु, ऑप्शन सी निकल वेस्ट अणु और दोस्तों आपका ऑप्शन डी है फास्फोरस वेस्ट अणु। तो पृथ्वी पर जीवन किन कारण होता है? कार्बनिक अणुओं के कारण। कार्बनिक अणुओं के कारण जो है वो पृथ्वी पर जीवन निर्भर है। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए कार्बनिक अणु। तो दोस्तों ये थे हमारे वीडियो के आज के दस क्वेश्चंस जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया होगा और वीडियो आपको पसंद भी आई होगी। तो दोस्तों आप इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर इसी तरह से करंट अफेयर्स, जनरल नॉलेज और गवर्नमेंट जॉब्स की नोटिफिकेशंस लेकर आता रहता हूं। तो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। तो दोस्तों Thanx For Watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।